Hello guys, welcome to my techno gaming YouTube channel. मेरा नाम संजय और आप देख रहे हो Techno Gaming. दोस्तों आज हम 491 शॉट के बारे में बात करेंगे। अगर आप 491 शॉट बाय करना चाहते हैं तो पहले इस वीडियो को पूरा देखिए, उसके बाद ही शॉट को बाय करना, क्योंकि इस शॉट के अंदर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है। 49 शॉट फाइन लेग यानी पीछे की तरफ खेले जाने वाला एक ट्वेल्व ओ क्लॉक शॉट है।
ये शॉट को आप फ्रंट फुट और बैक फुट दोनों में ही सिलेक्ट करके खेल सकते हैं।
ये शॉट वेस्ट यानी कमर हाइट और उससे ऊपर के सारे बॉल को कनेक्ट कर लेता है, बट कमर हाइट से नीचे के बॉल को सही से कनेक्ट नहीं कर पाता है। मतलब आप शॉर्ट पिच और कुछ हद तक गुड लेंथ बॉल को जो कमर हाइट से ऊपर रहेगा उसको छोड़कर आप कोई भी लेंथ जैसे यॉर्कर और फुल लेंथ बॉल को कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। ये शॉट खेलने के लिए आपको अपना फुटवर्क हमेशा बॉल की लाइन से करीब रखकर ही शॉट को खेलना होगा। अगर आपका फुटवर्क ज़्यादा आगे पीछे हो जाएंगे तो आप शॉट कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, इसलिए ध्यान रखना आपको आप बॉल की लाइन पे आके ही खेलना होगा, ठीक है। और अगर इस शॉट के टाइमिंग के बारे में बात करें तो आपको थोड़ा सा लेट खेलना होगा, जैसे फास्ट बॉलर के लिए बॉल हाथ से रिलीज होने के बाद और स्पिनर के लिए बॉल पिच होने से ठीक पहले आपको अपना शॉट खेलना पड़ेगा, तभी आपका टाइमिंग एकदम परफेक्ट होगा। बट ये शॉट दिखने में जितना आसान और बढ़िया लग रहा है, असल में ये शॉट इतना भी आसान और बढ़िया नहीं है, क्योंकि मैंने इस शॉट को काफ़ी समय तक खेला बट शॉट आसानी से कनेक्ट ही नहीं हो रहा था और कई बार तो परफेक्ट टाइमिंग होने के बाद भी छक्का नहीं होता है और ज़्यादातर तो मैं आउट ही हुआ हूँ। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इस शॉट का। फास्ट बॉलर के अगेंस्ट फिर भी एक दो बार शॉट कनेक्ट होता है, बट स्पिनर के अगेंस्ट तो शॉट कनेक्ट करना ही मुश्किल हो रहा है, क्योंकि स्पिनर के ज़्यादातर बॉल कमर के नीचे ही रहता है, इसलिए शॉट को कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। इसके अलावा इस शॉट को आप सिर्फ वेस्ट हाइट के ऊपर यानी शॉर्ट पिच बॉल के लिए यूज़ कर पाएंगे, बाकी और किसी भी लेंथ के बॉल के लिए आप ये शॉट को यूज़ नहीं कर पाएंगे। मुझे तो ये शॉट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा और मैं किसी को भी ये शॉट रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि इस शॉट में कुछ भी खास नहीं है सिवाय प्रॉब्लम के। इससे अच्छा है कि आप कोई दूसरा शॉट बाय कर लेना। वैसे भी शॉर्ट पिच बॉल के लिए बहुत सारे शॉट अवेलेबल है, इसलिए इस शॉट को बाय करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बाकी आप कमेंट में बताओ आपको ये शॉट कैसा लगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो पे लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।